Welcome to my YouTube channel. मैं Sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके साथ पालक के कोफ्ते की recipe शेयर करूँगी। Bina fry किए हुए मैंने कोफ्ते बनाए हैं। यहाँ मैंने पालक ली है जिसको अच्छे से मैंने साफ़ कर लिया है, बारीक बारीक पीसेस में कट कर लिया है। थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे और मिक्स करने के बाद इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, कितना इसमें पानी छूट गया है। इस पानी को हम दबा दबा के निकाल लेंगे। ये देखिए कितना पानी निकला है। इसको आप चाहें तो ग्रेवी में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें हरी मिर्च एक बारीक चॉप करके रखी थी, उसको ऐड कर देते हैं। आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है, उसको ऐड करेंगे। थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर है कलर के लिए। थोड़ी सी ही मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड की है और थोड़ा सा ही धनिया पाउडर ऐड किया है क्योंकि मसाले हमें दोबारा ऐड करने हैं। दो बड़े चम्मच भर के इसमें हमने बेसन का इस्तेमाल किया है। आप अपने पालक के अनुसार इस्तेमाल करें, कम या ज़्यादा हो उसी हिसाब से। ये देखिए अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, हमने पहले भी नमक का इस्तेमाल किया था, इस बात का ध्यान रखें। एक चमच चम्मच भर के हमें इसमें सरसों का तेल मिक्स कर लेना है। इससे हमारे जो कोफ्ते हैं बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। ऑयलिंग कर लेते हैं अपनी जाली वाली प्लेट में और इसमें हम अपने कोफ्तों को तोड़ लेते हैं, छोटे या बड़े साइज जैसे आपकी मर्जी है वैसे आप तोड़ लें। मैंने सारे कोफ्ते स्टीम करने के लिए तोड़ लिए हैं। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें पानी हमने पहले से गर्म होने रख दिया था, उसी में हम ये अपनी जाली वाली प्लेट रख देते हैं और ढक के 10 से 15 मिनट के लिए चेक कर लेते हैं। कुक करेंगे इसको 10 से 15 मिनट। ये देखिए चेक कर लेते हैं, एकदम से प्लेट छोड़ दी है, कुक हो चुके हैं। ये किसी तरह का सलाई में लग के नहीं आया है। कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे। ये 4 से 5 काली मिर्च है, इसको तोड़ लेते हैं मोटा मोटा। तेज पत्ता और लौंग का फूल ऐड करेंगे। उसके बाद हमने जो काली मिर्च का पाउडर उसको ऐड कर देते हैं। प्याज हमने एक बड़े साइज का चॉप किया था, उसको भी ऐड कर देंगे। नमक स्वादानुसार ऐड करें, हमने पहले भी नमक ऐड किया था। धनिया पाउडर एक चम्मच ऐड किया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। सभी मसालों को अच्छे से भून लेते हैं। उसके बाद हमने जो दो बड़े साइज के टमाटर चॉप किए थे उनको भी मिक्स कर देते हैं। अच्छे से इनको कुक कर लेते हैं। मसाला हमारा भुन के तैयार हो गया है। अब हम अपने कोफ्ते इसमें ऐड कर देंगे और इसमें हम पानी, गर्म पानी का इस्तेमाल किया है हमने। अब हम इस इसी स्टेज पे जब ये बॉईल होने लगे तो इसमें हम अदरक लहसुन का और आधा चम्मच पेस्ट ऐड करेंगे। इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। सब्जी हमारी बनके तैयार हो गई बहुत ही इजी तरीके से। धनिया से गार्निशिंग करेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। प्लेट में सर्व किया है। आप ट्राई ज़रूर करें मेरे तरीके से। recipe पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब।